Hello students, how are you? This is Kritika and welcome back to your favourite channel Kritika BLLB। बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे Hindu Law का section B long question discuss करेंगे। इसके पहले मैंने शॉर्ट क्वेश्चन का वीडियो बना रखा है और आप लोगों ने उसको देख भी लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, जिसमें कि मैंने शॉर्ट क्वेश्चन कराए थे जो कि टेन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं और मैंने उनको सॉल्व करके भी बताया था और उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें भी डिस्कस कराई थी कि पेपर सॉल्व करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हमें एग्जाम में नंबर ज़्यादा मिले। तो आज हम देखेंगे लॉन्ग क्वेश्चन और ये दोनों ही लॉन्ग क्वेश्चन जो होंगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा आप लोग। और इसका pdf मैं दोनों ही वीडियोस का pdf मैं टेलीग्राम में डाल दूंगी और उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। ओके, तो आप लोग pdf इसका डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से, जिससे कि आपको बाद में आसानी होगी याद करने में, ठीक है, इनके नोट्स बनाने में आसानी होगी। और आज इस वीडियो में इन दोनों क्वेश्चनों को समझ भी लेंगे और ये भी देख लेंगे इनका आंसर हम लिखेंगे कैसे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो हमारे सामने पहला क्वेश्चन, जो थर्ड नंबर क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन था कि हिंदू विवाह अधिनियम जो उन्नीस सौ पचपन था, इसके अंतर्गत हिंदू विवाह के वैध शर्तें बतानी थी और इसके साथ में ही शून्यकरणी विवाह, शून्य विवाह यानी वॉइड और वॉइडेबल विवाह जो मैरिज होता है, इसमें डिफरेंस भी बताना था। तो ये था आपका। अब इसका आंसर कैसे लिखेंगे, हम डायरेक्ट शर्तों से नहीं स्टार्ट करेंगे, पहले थोड़ा सा हम इंट्रोडक्शन देंगे कि हिंदू विवाह है क्या। तो इसमें हम बताएंगे कि हिंदुओं के मध्य विवाह एक संस्कार है। विवाह के बारे में हिंदुओं में यह कहा जाता है कि विवाह जन्म जन्मांतर का बंधन है तथा जन्म से पूर्व तय हो जाता है, यानी जो विवाह है जन्म से पूर्व ही तय हो जाता है, जिन्हें जन्म के बाद केवल मूर्त स्वरूप प्रदान किया जाता है। ओके, अब इसमें हम देखेंगे कि हिंदू विवाह अधिनियम जब आया था उसके पहले क्या शर्तें थी, ठीक है। तो ये भी बहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर ये चीज़ आप अपने आंसर में लिखते हो तो इससे एक बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा एग्जामिनर के सामने। ओके, तो इसमें जो पहली शर्त दी हुई है आपकी, तो पहली शर्त है पक्षकार वर और वधु, जो भी पक्षकार वर और वधु हैं तो ये एक ही जाति के होने चाहिए, ठीक है। और दूसरी जो शर्त थी, पक्षकार प्रतिबंधित नातेदारी के अंतर्गत नहीं आते हो, ठीक है, यानी जो वर, वर और वधु हैं ये पक्ष प्रतिबंधित नातेदारी के अंतर्गत ना आते हो। और तीसरा आपका जो शर्त था, हिंदू विवाह के लिए आवश्यक सभी समारोह उत्पन्न जो समारोह थे उनको संपन्न किया जाए। तो ये तीन शर्तें थी हिंदू विवाह अधिनियम के लागू होने से पहले। कौन सी थी कि दोनों पक्ष पक्षकार जो है वर और वधु, लड़का और लड़की एक ही जाति के होने चाहिए और प्रतिबंधित नातेदारी के अंतर्गत ना आते हों और उनके बीच जो विवाह में, हिंदू विवाह में जो समारोह होते हैं, जो अनुष्ठान होते हैं, उनको संपन्न किया गया हो, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं हम हिंदू विवाह अधिनियम जो हमारा उन्नीस सौ पचपन है, इसके अंतर्गत विवाह के आवश्यक शर्तें कौन-कौन सी हैं। तो इसमें हमने जो चारों शर्तें हैं उनको पहले तो आप क्या करोगे, लिख दोगे स्टार्टिंग में चारों शर्तों को, <clears throat> ठीक है। ये चारों शर्तों को, पहली शर्त है एक पत्नी विवाह, दूसरा है पक्षकारों की सहमति और विवाह की आयु प्रतिबंधित डिग्री के ऊपर विवाह होना चाहिए।
आप हर एक आंसर में यही यही करोगे। जब भी तुमसे इस तरह से चीजें पूछे जिसमें आपको हेडिंग को डिस्कस कराना हो या नंबर्स पॉइंट्स को डिस्कस कराना हो, तो उसमें आप क्या करोगे, जितने भी पॉइंट आप हेडिंग लिखने वाले हो तो उसको आप स्टार्टिंग में जिस तरह से हमने इसमें लिखा है, ठीक है, आप इस तरह से पहले लिख दोगे, इससे बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है। अगर आप ये नहीं करोगे, सपोज आप ये ना करो, ठीक है, डायरेक्ट लिखना शुरू कर दो, तो एग्जामिनर को ये चीज़ नहीं समझ में आती है कि आपने इसमें कितनी हेडिंग लिखी है, क्योंकि एग्जामिनर पढ़ता नहीं है। अगर आप इस तरह से चीज़ लिखते हो कि हेडिंग डाल दो कि आप लिखने क्या जा रहे हो, उसके बाद कितने पॉइंट आप डिस्कस कराओगे इसमें, ये चीज़ कर देते हो तो एग्जामिनर को बहुत आसानी हो जाती है कॉपी चेक करने में। और अगर एग्जामिनर को आप फ्रस्ट्रेट करोगे, परेशान करोगे, तो जाहिर सी बात है नंबर आपके कटने हैं। इस तरह से कॉपी लिखना है कि एग्जामिनर को कहीं भी दिक्कत ना हो और वो आपकी कॉपी चेक करता चला जाए, उसे समझ में आता चला जाए कि आपने क्या लिखा है, और जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको सामने लिखते जाओ, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें पहला पॉइंट जो था एक पत्नी विवाह, इसको डिस्कस करा देंगे, ठीक है। इसमें पहले तो लिखेंगे हम कि हिंदू विवाह अधिनियम जो 1955 है, इसकी धारा 5(1 में कहा गया था, इस पहली शर्त इसमें बताई गई है, ठीक है। इसके अनुसार वर और वधु, जो भी लड़का और लड़की जिनकी शादी होने जा रही है, उनके पहले से कोई पति और पत्नी ना हो, ठीक है। एक जीवित पत्नी के रहते हुए किसी दूसरे पुरुष से किया गया विवाह, दूसरा विवाह शून्य विवाह होता है और अमान्य विवाह माना जाता है, ठीक है। जैसे मुस्लिम में नहीं होता है कि वहाँ एक से ज्यादा महिलाओं के साथ शादी की जा सकती है, एक से ज्यादा पत्नियां रखी जाती हैं, चार पत्नियां वहाँ मान्य है कि चार पत्नियां रख सकते हो, लेकिन हिंदू विवाह में ऐसा नहीं है। हिंदुओं में सिर्फ एक ही पत्नी हो सकती है, एक से ज्यादा अगर हो जाती है, दूसरी अगर पत्नी हो जाती है तो वो आपकी धारा सत्रह, जो हिंदू विवाह अधिनियम की जो धारा सत्रह है, इसके अंतर्गत वो आपका शून्य विवाह माना जाएगा, अवैध विवाह माना जाएगा। और दूसरी जो पत्नी होगी, अगर उसको कोई रखैल भी बोलता है तो कुछ भी गलत नहीं वो कर रहा है, क्योंकि दूसरी पत्नी पत्नी मानी ही नहीं जाती है, ठीक है। और सारे अधिकार और दायित्व जो होते हैं पहले पति पत्नी के बीच में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप समझ लेना कि हिंदू विवाह में जो एक ही पत्नी होनी चाहिए, दूसरा अगर विवाह कोई करता है तो दूसरा विवाह शून्य विवाह माना जाता है। और धारा सत्रह के तहत, धारा सत्रह के तहत इसको अपराधी माना गया। भारतीय दंड संहिता जो है आपकी, इसकी जो धारा है चार सौ चौरानवे और चार सौ पंचानवे के अंतर्गत इसको अपराध माना गया, ऐसे व्यक्ति को दंडित भी किया जा सकता है, ठीक है। अब इस पे एक हम केस लिख देंगे, आप इस तरह से लिख सकते हो इसका केस, लीला थॉमस वर्सेस भारत संघ का जो केस है, इसमें क्या लिखोगे आप लोग कि <clears throat> इस वाद में पति पत्नी ने इस वाद में पति ने पत्नी के रहते हुए दूसरा विवाह संपन्न किया और आईपीसी की धारा चार सौ चौरानवे के अंतर्गत द्विविवाह के अपराध से बचने के लिए मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लिया। ये देखो सबसे आगे निकल गए। इन्होंने क्या किया कि हिंदू था ये, ठीक है, पति की खुद पत्नी थी, लेकिन वो दूसरा विवाह उसने कर लिया और दूसरा विवाह यहाँ पे अपराध माना जाता है हिंदुओं में, तो इस अपराध से बचने के लिए, दंड से बचने के लिए उसने क्या किया, मुस्लिम धर्म को स्वीकार कर लिया, ठीक है, क्योंकि मुस्लिम में क्या है, चार पत्नियां तक शादी करी जा सकती है। तो इसमें उच्चतम न्यायालय ने कहा कि धर्म परिवर्तन के द्वारा प्रथम विवाह की उपस्थिति में किसी हिंदू पक्षकार के द्वारा द्वितीय विवाह करना हिंदू विवाह अधिनियम की धारा सत्रह के तहत अपराध माना जाएगा और धारा सत्रह के तहत आएगा। अगर तुम हिंदू हो और तुम्हारी शादी हो चुकी, एक पत्नी पहले से है और अगर दूसरा विवाह कर लेते हो तो वो आपका अपराध माना जाएगा, चाहे वो आप धर्म परिवर्तन करके करो चाहे कुछ भी, वो अपराध माना जाएगा और सजा भी मिलेगी। तो ये हो गया, ठीक है। इसमें अब एक केस लिख दोगे, बहुत ईजी केस है, इसको आप पढ़िएगा आराम से आ जाएगा, ठीक है। ज़्यादा ज़्यादा नहीं डिस्कस करा सकते हम क्योंकि फिर वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आप लोग एक दो बार अगर पढ़ लोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। चलो अब देखते हैं इसमें दूसरा क्या है। दूसरा नंबर, पक्षकारों की सहमति, जो विवाह हो, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ये गलत लिख गया है, ये जो यहाँ पे पांच धारा जो है पांच सब क्लॉज थ्री नहीं होना चाहिए, टू होना चाहिए, ठीक है, फाइव टू। इसमें जो शर्त प्रतिपादित करी गई है कि पक्षकारों की सहमति होनी चाहिए। भाई ये जो विवाह हो रहा है हिंदुओं में पक्षकारों के बीच में दोनों पक्षकारों की सहमति हो। उसमें ये बताया गया है कि विवाह के पक्षकार वर और वधु को विकृत चित्त के कारण सहमति देने में अक्षम नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी विकृत चित्त का मतलब होता है इसकी मानसिक स्थिति ठीक ना हो, तो इसके कारण विवाह की सहमति देने में अक्षम नहीं होना चाहिए, सहमति होनी चाहिए, ठीक है। अगर सहमति नहीं है, जोर जबरदस्ती से यानी दबाव में अगर किसी से शादी हो जाती है तो वो विवाह जो है वो शून्य करनी करवाया जा सकता है, ऐसा वैध विवाह नहीं माना जाएगा। पक्षकार चाहे तो उस विवाह को शून्य करनी घोषित करवा सकते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है कि यद्यपि वर और वधु वैध सहमति देने में सक्षम हो, परंतु इस प्रकार के रोग से ग्रसित हो या इस सीमा तक ग्रसित हो कि वे विवाह के अयोग्य हों और संतान उत्पन्न करने में सक्षम नहीं है। अगर वहां पर सहमति दे दी है लेकिन फिर भी उनको इस तरह से कोई रोग हो जो कि विवाह के लिए वो अयोग्य हो या संतान उत्पन्न नहीं कर सकते, तो वहां पर भी ऐसी सहमति सहमति नहीं मानी जाएगी। दूसरा क्या है कि पागलपन के बार बार दौरे वर और वधु को नहीं होने चाहिए, यानी पागलपन के दौरे वर और वधु को ना आने चाहिए, ठीक है। इस प्रकार से सहमति उनकी होनी चाहिए, एकदम क्लियर सहमति होनी चाहिए, किसी भी प्रकार से उसमें कोई आ, ये ना हो कि वो पागल हो या विवाह के अयोग्य हो, ठीक है। अब पहली शर्त, दूसरी शर्त हो गई। अब हमारी तीसरी शर्त शर्त क्या है, विवाह की आयु। विवाह यानी एज ऑफ मैरिज। मैरिज जो हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की धारा जो है फाइव फाइव थ्री में इसमें बताया गया है कि विवाह की जो तीसरी शर्त है कि पक्षकारों की जो आयु होनी चाहिए वो वयस्क होने चाहिए, पहली बात तो पक्षकार। और लड़की अगर है तो वो अट्ठारह वर्ष की आयु होनी चाहिए पूरी की हो, और अगर लड़का है तो उसकी इक्कीस वर्ष आयु हो, ठीक है। तो इस तरह से अगर आयु पूरी नहीं की जाती है, यानी लड़की की शादी अगर लड़की की पंद्रह वर्ष या पंद्रह से भी कम वर्ष में अगर लड़की की शादी करी जाती है तो ऐसा विवाह जो होगा शून्य नहीं होगा, ना ही शून्य करनी होगा, बल्कि ऐसा विवाह कराने वाले व्यक्ति को दंडित किया जाएगा, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, हो गया हमारा तीसरा नंबर क्या है कि पक्षकारों की आयु क्या होनी चाहिए, लड़का इक्कीस वर्ष का हो, लड़की अठारह वर्ष की होनी चाहिए, और अगर पंद्रह वर्ष से कम आयु में शादी हो जाती है तो विवाह न शून्य होगा न शून्य करनी होगा, बल्कि ऐसे विवाह कराने वाले को दंडित किया जाएगा। अब जो चौथी है, चौथी शर्त क्या है कि प्रतिबंधित डिग्री के ऊपर विवाह होना चाहिए, ठीक है। यानी जो धारा पाँच में इसमें बताया गया है, पाँच फोर में बताया गया है चौथी शर्त के बारे में कि विवाह के पक्षकार वर और वधु प्रतिबंधित नातेदारी के अंतर्गत नहीं होने चाहिए। प्रतिबंधित नातेदारी क्या है कि जैसे कि भाई बहन, भाई बहन या कोई जैसे कि एक ही पिंड, दूसरा क्या है कि आपका पक्षकार जो है एक ही पिंड के नहीं होने चाहिए, ठीक है, सपिंड नहीं होने चाहिए। जैसे पिता की तरफ से पांच पीढ़ी और माता की तरफ से तीन पीढ़ी छोड़ करके विवाह किया जा सकता है। प्रतिबंधित नातेदारी का तात्पर्य है हमारा कि जैसे भाई बहन या कोई ऐसा रिश्ता जिनके बीच में विवाह नहीं हो सकता है, तो ऐसी नातेदारी नहीं होनी चाहिए, ऐसा रिश्ता नहीं होना चाहिए, रक्त संबंध नहीं होना चाहिए उनके बीच में, जो लड़का लड़की शादी हो रही है जिनकी, उनके बीच में रक्त संबंध ना हो और वो जो एक ही सपिंड के ना हो, एक ही पिंड के नहीं होने चाहिए। लेकिन फिर भी इसमें ये बताया गया है कि यदि उनके मध्य प्रचलित प्रथा या रीति रिवाज के अनुसार प्रतिबंधित नातेदारी तथा सपिंड नातेदारी में भी विवाह, अगर विवाह की अनुमति है तो फिर वहां पर ऐसी शर्त लागू नहीं होगी। अब इसके बाद हम देखेंगे शून्य और शून्यकरणी विवाह में अंतर। क्या देखेंगे? शून्य विवाह मीन्स वॉइड और शून्यकरणी विवाह यानी वॉइडेबल मैरिज। अब इसके बीच में डिफरेंस क्या है? तो फर्स्ट जो आपका है शून्य विवाह, पहला डिफरेंस क्या है कि शून्य विवाह को विवाह की श्रेणी में नहीं रखा जाता है, क्योंकि यह आ, क्या कि आरंभ से ही शून्य होता है। यानी जो शून्य विवाह होता है इसको विवाह की श्रेणी में ही नहीं रखा जाता है, ये शुरू से ही ये शून्य विवाह होता है, अमान्य विवाह होता है, प्रभावहीन विवाह होता है, इसका अस्तित्व में ही नहीं होता है ऐसा विवाह। और इधर क्या है आपका शून्य करनी में, तो शून्य करनी विवाह तब तक वैध समझा जाता है जब तक पीड़ित पक्षकार याचिका, पीड़ित पक्षकार की याचिका पर विवाह को अकृत घोषित ना कर दिया जाए, ठीक है। तो ये हो गया पहला डिफरेंस आपका हो गया कि शून्य विवाह आपका विवाह की श्रेणी में नहीं रखा जाता है और वो आरंभ से ही शून्य होता है और प्रभावहीन होता है, जबकि आपका शून्यकरणी विवाह तब तक वैध समझा जाता है जब तक कि पीड़ित पक्षकारों की याचिका पे उसे अकृत घोषित ना कर दिया जाए। अब दूसरा डिफरेंस आपका क्या है कि न्यायालय की दृष्टि में शून्य विवाह ना तो अस्तित्व में होता है और ना ही कभी अस्तित्व में आया हुआ होता है, ठीक है। ऐसा विवाह न्यायालय की दृष्टि में कभी विवाह ही नहीं होता है, अस्तित्व में ही नहीं होता है। और जबकि आपका शून्य करनी में क्या होता है, शून्य करनी विवाह किसी सक्षम न्यायालय के द्वारा अकृत न घोषित किए जाने तक अस्तित्व के साथ, मतलब अस्तित्व में होने के साथ साथ वैध भी होता है। यानी शून्य करनी से क्या तात्पर्य, जैसे कि कोई व्यक्ति है, जैसे लड़का लड़की में भी क्या बताया गया था, सहमति होनी चाहिए, ठीक है, और विवाह जो है कपट पूर्वक नहीं होना चाहिए। अगर किसी का विवाह कपट से हो जाता है, जोर जबरदस्ती दबाव से हो जाता है, ठीक है, तो वहां पर वो क्या कर सकता है, पीड़ित पक्षकार जो होता है वो न्यायालय में जा सकता है और अपना जो विवाह हुआ है उनके बीच में उसको शून्य घोषित करा सकता है, यानी शून्य करनी करा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया शून्य करनी। शून्य विवाह क्या होता है, जैसे कि एक पत्नी के रहते हुए दूसरी शादी नहीं की जा सकती है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति एक पत्नी के होते दूसरे दूसरा विवाह करता है तो शून्य विवाह माना जाएगा। अब समझ में आ गया, चलो ठीक है। अब नेक्स्ट जो है आपका शून्य विवाह के पक्षकार पुनर्विवाह कर सकते हैं, ठीक है। शून्य विवाह के जो पक्षकार होंगे वो दूसरा विवाह कर सकते हैं, जबकि शून्यकरणी विवाह के पक्षकार पुनर्विवाह नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर शून्यकरणी विवाह है तो वहां पर उसके पक्षकार जो है दूसरा विवाह नहीं कर सकते हैं, जबकि इसमें कर सकते हैं। अब इसमें फोर नंबर डिफरेंस क्या है कि शून्य विवाह से कई अधिकार और दायित्व, मतलब कोई भी अधिकार और दायित्व उत्पन्न नहीं होता है, ठीक है। जबकि आपका शून्यकरणी विवाह में क्या होता है कि वही अधिकार और दायित्व उत्पन्न होते हैं जो कि वैध विवाह के होते हैं, ओके, आई होप आपको समझ में आ गया हो इतने डिफरेंस। लास्ट डिफरेंस क्या था फोर वाला, कि शून्य विवाह से कोई अधिकार और दायित्व उत्पन्न नहीं होते हैं, जबकि शून्य करनी में अधिकार और दायित्व उत्पन्न होते हैं जो एक वैध विवाह के होते हैं। अब लास्ट डिफरेंस क्या है इसमें, शून्य विवाह से विवाह का कोई पक्षकार धारा ग्यारह के अंतर्गत विवाह को शून्य घोषित कराने वाला, कराने के लिए याचिका प्रस्तुत कर सकता है। यानी ये डिफरेंस जो है लास्ट धारा के बारे में बताया गया है कि धारा ग्यारह के अंतर्गत शून्य घोषित करवाया जाता है या शून्य याचिका प्रस्तुत की जा सकती है विवाह को शून्य कराने की। और इसमें क्या है कि जो धारा बारह के तहत जो पीड़ित पक्षकार होगा वो न्यायालय में जाकर के याचिका प्रस्तुत करेगा। इसमें क्या था, दोनों पक्षकार, पति और पत्नी दोनों में से कोई भी न्यायालय में जाकर के विवाह को शून्य घोषित करा सकता है। और जबकि इसमें क्या है, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो पीड़ित पक्षकार होगा वही न्यायालय में जाकर के विवाह को शून्य घोषित करा सकता है। ओके, अब लास्ट जो क्वेश्चन देखते हैं, फाइव नंबर ये क्वेश्चन है आपका, ये भी Section~B का ही है और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे दत्तक ग्रहण जिसको अडॉप्शन बोलते हैं, इससे रिलेटेड आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी बहुत बनता है, लॉन्ग भी बनता है। हमने भी शॉर्ट क्वेश्चन सॉल्व कराया था, उसमें आप लोगों ने देखा भी होगा। तो इसमें क्या लिख, इसमें क्वेश्चन आपका था कि दत्तक ग्रहण की वैध शर्तें क्या हैं, और इसमें हम डायरेक्ट शर्तों से नहीं स्टार्ट करेंगे, इसमें हम स्टार्टिंग में थोड़ा सा इसके बारे में बताएंगे, इंट्रोडक्शन देंगे, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड लिखेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन अगर कर रहे हो तब तो आपको कम से कम एक से आधा पेज का इंट्रोडक्शन देना चाहिए, और शॉर्ट क्वेश्चन अगर कर रहे हो तो उसमें अगर आप नहीं लिख सकते हो बहुत ज़्यादा तो एक लाइन में तो आप लिख ही सकते हो, एक दो लाइन जरूर लिखना है इंट्रोडक्शन की। तो इसमें हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले मनु के, मनु ने कहा था कि दत्तक ग्रहण है क्या, इसके बारे में उन्होंने कहा था कि मनु के अनुसार पुरुष संतान की असफलता पर वैकल्पिक पुत्र ग्रहण करना ही दत्तक ग्रहण होता है। यानी पहले ये काफी पुराने हैं, मनु जो है विद्वान काफी पुराने हैं, तो इन्होंने अपने हिसाब से डेफिनेशन दी थी कि दत्तक ग्रहण गोद मतलब किसी बच्चे को गोद क्यों लिया जाता है, तो इसमें बताया गया था गोद लेना है क्या, दत्तक ग्रहण है क्या। ये इन्होंने कहा था कि पुरुष संतान की असफलता पर वैकल्पिक पुत्र को ग्रहण करना ही दत्तक ग्रहण है। और इस प्रकार हम कह सकते, इन्होंने इस प्रकार से कहा जा सकता है कि दत्तक एक परिवार से जिसमें कि पुत्र ने जन्म लिया है, दूसरे परिवार में उसके नैसर्गिक माता पिता के द्वारा दत्तक माता पिता को दान के द्वारा उसके प्रत्यारोपण की क्रिया है दत्तक ग्रहण। यानी ये दत्तक ग्रहण क्या है, ये एक ऐसी क्रिया है जिसमें एक बच्चे को यानी जो उसके प्राकृतिक माता पिता होंगे उस परिवार से उस वो माता पिता दूसरे माता पिता को दे देते हैं। ये जो क्रिया होती है इसी को अडॉप्शन बोला जाता है, ठीक है, दत्तक ग्रहण बोला जाता है। और दत्तक को सामान्य अर्थों में गोद लेना भी बोलते हैं, ठीक है, जैसे किसी के संतान नहीं होती तो किसी दूसरे के बच्चे को अडॉप्ट करता है, ठीक है। अब इसमें क्या लिखेंगे, दत्तक की क्रिया के पश्चात यह मान लिया जाता है कि दत्तक पुत्र ने नवीन परिवार में जन्म लिया है तथा उसे नवीन परिवार में अधिकार, कर्तव्य और एक स्थिति प्राप्त हो जाती है। दत्तक क्रिया के पश्चात दत्तक पुत्र अपने पुराने परिवार से संबंध विच्छेद कर लेता है, ठीक है। यानी ऐसा मान लिया जाता है कि जब किसी बच्चे को गोद ले लिया जाता है तो उस बच्चे का पुराने परिवार से कोई संबंध नहीं रह जाता है। एक प्रकार से ऐसा माना जाता है कि पुराने परिवार में जो उसका पहले का परिवार होगा वहां पर उसकी मृत्यु और नए परिवार में जहाँ जो व्यक्ति उसको अडॉप्ट करता है, जो उसको गोद लेता है, उस परिवार में उसका जन्म माना जाता है, ठीक है।
और ये जो दत्तक ग्रहण है आपका केवल हिंदू विधि में ही इसको मान्यता प्राप्त है, अन्य किसी विधि में इसको मान्यता प्राप्त नहीं है, ठीक है। तो अब इसके आगे क्या है, अब दत्तक ग्रहण की जो शर्तें थी, अब हम इसकी शर्तें बताएंगे। दत्तक ग्रहण की जो हिंदू दत्तक तथा भरण पोषण अधिनियम 1956 की धारा 6 में वैध दत्तक की आवश्यक शर्तें प्रतिपादित करी गई हैं। जो धारा 6 है इसमें शर्तों के बारे में बताया गया है। धारा 6 पहली जो है, धारा छः धारा छः एक, इसमें क्या बताया गया है, दत्तक लेने वाले व्यक्ति को दत्तक लेने का अधिकार तथा सक्षमता होनी चाहिए। और दूसरा क्या बताया गया है, दत्तक लेने वाला व्यक्ति दत्तक देने में समर्थ होना चाहिए। और ये धारा छः दो में बताया गया है। जिस तीसरी शर्त क्या है, जिस व्यक्ति को दत्तक लेना है वह दत्तक लिए जाने के लिए सक्षम होना चाहिए। धारा 3 में बताया गया है, छः तीन में। 4 नंबर क्या है, दत्तक इस अध्ययन में उल्लिखित अन्य शर्तों के अधीन होना चाहिए। ये 6 4 में बताया गया है। इस प्रकार दत्तक की वैधता की शर्त धारा 6 में है, ठीक है। दत्तक की वैधता की जो शर्त है ये धारा 6 में है तथा उसका विवरण जो है धारा 7 से 11 में दिया गया है, ठीक है। इसका जो विवरण है धारा 7 से 11 में दिया गया है, ओके। अब इसकी शर्तों को हम एक्सप्लेन कर देते हैं। इसकी शर्तें क्या है। पहली जो शर्त है, दत्तक लेने वाले व्यक्ति को दत्तक लेने का अधिकार होना चाहिए और वह दत्तक लेने में सक्षम भी होना चाहिए, यानी दत्तक लेने की सक्षमता तथा अधिकार धारा 7 से 8 में दी गई है। और हिंदू दत्तक तथा भरण पोषण अधिनियम 1956 के पूर्व तक स्त्री दत्तक लेने की अधिकारिणी नहीं थी, यानी जो ये जो अधिनियम आया था इसके पहले एक हिंदू स्त्री जो है वो दत्तक ग्रहण नहीं कर सकती थी। यदि कोई विधवा गोद लेती भी थी तो वो अपने पति के लिए लेती थी, ठीक है, वो अपने लिए नहीं लेती थी। लेकिन जब से ये कानून आया हिंदू दत्तक ग्रहण एवं भरण पोषण अधिनियम, तब से एक स्त्री को भी अधिकार हो गया कि वो एक बच्चे को अडॉप्ट कर सकती है, गोद ले सकती है। बशर्ते उसको क्या होना चाहिए, पहली बात तो वो वयस्क होनी चाहिए, यानी 18 साल से ज़्यादा उम्र होनी चाहिए, 18 साल पूरी हो गई हो। और दूसरी क्या है, वो स्वस्थ चित्त की होनी चाहिए, यानी पागल नहीं होनी चाहिए, माइंड उसका ठीक हो। अब इसके बाद क्या है कि पुरुष के द्वारा दत्तक लेने की स्थिति में विवाहित हिंदू, विवाहित हिंदू अपनी पत्नी की सहमति यानी उसकी स्वीकृति से ही ले सकता है। ऐसा कोई पुरुष यानी ऐसा कोई पति जो अगर बच्चे को गोद लेता है, अडॉप्ट करता है, तो उसमें उसकी पत्नी की सहमति भी होनी चाहिए, चाहे वो एक हो या एक से ज़्यादा पत्नी हो, उनकी सभी की सहमति उसमें लेनी ज़रूरी है। अगर पत्नियों की सहमति नहीं लेती है तो वहाँ पर वो जो दत्तक ग्रहण होगा, अडॉप्शन जो होगा, वो वैध नहीं माना जाएगा। इसी पे एक केस हम लिख सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें थोड़े बहुत केस भी लिखने ज़रूरी हैं। पहला केस क्या लिख सकते हो इसमें कि एक केस है घीसा बाल बनाम गप्पू बाई, 2011 का केस है ये। इस मामले में क्या हुआ, उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया था कि जहां पति के द्वारा कोई दत्तक ग्रहण लिया जा रहा हो और उसकी पत्नी केवल मुंह की स्थिति में हो, उस परिस्थिति में पत्नी की सहमति नहीं मानी जाएगी। अगर कहीं पर भी आ, कहीं पर भी अगर पति के द्वारा बच्चे को गोद लिया जा रहा है और उसकी पत्नी जो है मुंह की स्थिति में, यानी उसमें कुछ ना हाँ ना हूँ कुछ नहीं बोला उसने, तो ऐसे में वो जो सहमति होगी सहमति नहीं मानी जाएगी और ये जो दत्तक ग्रहण होगा ये अवैध माना जाएगा। दूसरी शर्त क्या है इसमें, देने जो दत्तक देने वाला व्यक्ति है वो दत्तक देने में सक्षम होना चाहिए, समर्थ होना चाहिए। ये धारा छः दो में बताया गया।
धारा नौ में दत्तक देने में कौन सक्षम है इसका उल्लेख किया गया है। धारा, इस धारा के अनुसार किसी बच्चे के माता-पिता तथा संरक्षक को ही उस बच्चे को दत्तक देने का अधिकार है और अन्य किसी को नहीं। यानी सिर्फ माता-पिता और उसके संरक्षक ही बच्चे को, अ, मतलब गोद किसी को दूसरे को दे सकते हैं, कोई अन्य नहीं। और यदि पिता अगर जीवित है, ठीक है, पिता अगर जीवित है तो दत्तक देने का अधिकार सिर्फ पिता को ही होगा, पहले पिता को वरीयता दी जाएगी, ठीक है। और उस स्थिति में माता की सहमति भी जरूरी है। अगर माता है तो माता की भी सहमति ली जाएगी और पिता के द्वारा अडॉप्ट मतलब दिया जाएगा, किसी को गोद दिया जाएगा बच्चे को, ठीक है। और उस स्थिति में माता की सहमति जरूरी नहीं होगी अगर माता ने संन्यास ग्रहण कर लिया है या त्याग दिया है, ठीक है, यानी संसार को त्याग दिया है, संन्यास ग्रहण कर लिया है और न्यायालय के द्वारा विकृत घोषित करा दिया गया है। माता को दत्तक देने का अधिकार तभी है यदि पिता मर गया हो या संन्यास ग्रहण कर लिया हो या सक्षम न्यायालय के द्वारा विकृत घोषित कर दिया गया हो। जिस बालक के माता पिता का पता ना हो या उसके माता पिता मर चुके हो, उसे दत्तक देने का अधिकार संरक्षक को दे दिया गया है, ठीक है। यानी यहाँ पर न्यायालय की अनुमति भी जरूरी है कि अगर किसी बच्चे के माता पिता नहीं है तो वहाँ पर संरक्षक जो होता है, यानी जो बच्चे की देखरेख के लिए संरक्षक नियुक्त किया जाता है, वो बच्चे को दे सकता है गोद, ठीक है। अब तीसरी शर्त क्या है, जिस बच्चे को दत्तक लिया जाना है वह दत्तक लिए जाने योग्य होना चाहिए। भाई जिस बच्चे को लिया जा रहा है, अडॉप्ट किया जा रहा है, वो अडॉप्ट करने के भी योग्य होना चाहिए। धारा आपका दस में बताया गया है इसके बारे में। इसमें व्यक्तियों को बताया गया कि किस किस का अडॉप्ट मतलब दत्तक ग्रहण लिया जा सकता है। दत्तक के लिए पहली क्या शर्त है, दत्तक के लिए लिए जाने वाला जो बालक हो, चाहे पुत्र हो चाहे पुत्री हो, पहली बात तो हिंदू होना चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है कि उस बालक को इससे पूर्व किसी के द्वारा गोद नहीं लिया गया हो, ठीक है। ऐसा कोई नहीं कर सकता है कि एक ही बच्चे को एक से ज़्यादा लोग अडॉप्ट करें, ऐसा नहीं हो सकता है। एक व्यक्ति को, एक बच्चे को सिर्फ वही अडॉप्ट कर, एक ही व्यक्ति अडॉप्ट कर सकता है। तीसरी शर्त इसमें क्या है कि वह बालक विवाहित नहीं होना चाहिए, ठीक है। परंतु यदि किसी परिवार में या समाज में विवाहित बालक को गोद लेने की प्रथा है तो वहाँ पर विवाहित बालक को गोद लिया जा सकता है। और चौथी शर्त क्या है, उस बालक की उम्र जो है पंद्रह वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और यदि किसी परिवार में यह प्रथा, यह प्रथा है कि पंद्रह वर्ष से ऊपर का बालक अगर है उसको गोद लिया जा सकता है, तो वहाँ पर फिर यह शर्त नहीं मानी जाएगी। पंद्रह वर्ष से अधिक उम्र का है तब गोद लिया जा सकता है। लास्ट जो शर्त है, लास्ट शर्त क्या है कि दत्तक, दत्तक को वैध होने के लिए इस अधिनियम में कुछ उल्लिखित अन्य शर्तें हैं जो कि धारा ग्यारह में बताई गई हैं। पहली क्या है कि यदि दत्तक में पुत्र लिया जा रहा हो, स्लैश कर दिया हमने इसको, दो लाइन में आप लिख सकते हो कि यदि दत्तक में पुत्र लिया जा रहा हो तो दत्तक लेने वाले पिता या माता के हिंदू पुत्र पुत्री के कोई पुत्र नहीं होना चाहिए। अगर पुत्री ली जा रही हो तो उन माता पिता के कोई पुत्र पुत्री के कोई पुत्री नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यानी वो बच्चा होना नहीं चाहिए उनके परिवार में जो भी लिया जा रहा है, अडॉप्ट किया जा रहा है। और दूसरी शर्त क्या है कि यदि बालक नहीं, यदि दत्तक दी जाने वाली संतान स्त्री है तथा दत्तक लेने वाला पुरुष है तो उनके बीच में कम से कम इक्कीस वर्ष का अंतर होना चाहिए, ठीक है।
अगर यानी अगर किसी जो दत्तक लिया जा रहा है, किसी छोटी लड़की का अगर अडॉप्ट किया जाए, किसी लड़की को अगर अडॉप्ट किया जा रहा है किसी पुरुष के द्वारा, तो उनके बीच में इक्कीस वर्ष का मतलब फासला होना चाहिए उम्र का। और अगर किसी लड़के का मतलब किसी लड़के को अगर गोद लिया जा रहा है और ले महिला रही है, उस बच्चे को अडॉप्ट कर रही है, तो उनके बीच में भी इक्कीस वर्ष का फासला होना चाहिए कि नहीं, वो लगने चाहिए कि हाँ ये लड़का लड़की मतलब माता और संतान का समझ में आना चाहिए, उनकी एज से फर्क समझ में आना चाहिए, ठीक है। लास्ट क्या है कि एक ही बालक को एक, एक ही बालक को एक साथ दो व्यक्ति या दो एक, एक ही बालक को एक साथ दो से अधिक व्यक्ति के द्वारा दत्तक नहीं लिया जा सकता है। धारा ग्यारह का परंतु यह स्पष्ट करता है कि यदि दत्तक की क्रिया के लिए किसी प्रकार का अनुष्ठान ना भी हुआ हो तो भी वह वैध होगा, अवैध नहीं होगा, ठीक है। तो आई होप आपको काफ़ी कुछ इससे फ़ायदा हुआ हो आज की इस वीडियो से। और इसका आप लोग टेलीग्राम से pdf डाउनलोड कर लेना, उससे पढ़ लीजिएगा आप लोग, और एक दो बार वीडियो को सुन लेना जिससे कि आपको लर्न करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट आपका यहीं से क्लियर हो जाएगा। बस आराम से तैयारी करो आप लोग, अपनी पढ़ाई करो एग्जाम की, ठीक है। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। अब फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में आते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।